शर्व नेक्स्ट क्वेशन करते हैं क्वेशन क्या कह रहा है इफ लॉंग हॉलो कॉपर पाइप कैरीज अ डारेक्ट करन्ट दर मैगनेटिक फिल एस्टीटेड विद दर करेंट विल बी पहली बार तो आपको एक हॉलो पाइब बनाना है ठीक है इसका रेडियस स्मॉल आर्मान देते हैं इसका कैप्टल आर्मान देते हैं तो इलेक्ट्रॉन इस पाइप में मूव कर रहा है यह इसको तो ठीक कर दें यह मैं ऐसे बना दे रहा हूं पाइप को कुछ इस तरह का पाइप है ठीक है तो इलेक्ट्रॉन्स यहां पर हैं यह मू एलेक्ट्रान सर्फेस पर होते हैं सारे तो यह हॉलो पॉर्शन है तो अगर यहां कोई पी पॉइंट ले गया जाए और यहां पूछा जाए कि मेगनेट क्या होगी तो एंपीरियन इसके हम लूप अपड़ेगा यह मेने फृशा इसको क्लर चिंग कर दे रहा हूं अंपी दिलूत के लिए मैं इसको दूसरे कलर से ड्रॉब कर देता हूं ग्लू कलर से कर देता हूं यह पी पॉइंट है यहां पर मैं एक एंपीरियन लूप रोक दिया अब एंपीरियन लूप के एकॉर्डिंग जो फर्मुला होना चाहिए वी डॉट डील लूप घ्राइब अब इस लूप के अंदर वताओ क्या मैगनेडिक फील्ड है इस लूप के अंदर स्वल करन जा रही है अंसरने कोई कर नहीं जारी क्योंकि कोई यह लपकान पास नहीं करेगा इस लूप के अंदर से तो आई की वेलू zero होगी इत मीज बी डॉक डीयल की वेलू zero होगी ठीक है इत मीन magnetic field zero होगी एड पॉइंट पी पॉइंट पे लेकिन यही पॉइंट अगर यहां चला जाए या यहां चला जाए अंदर विदिन दर अगर इसमें अप्षिन कौन सा अप्रोप्रियेट है इसमें विदिन दर अप्षिन नहीं दिया हुए विदिन दर पाइप नहीं दिया हुए लेकिन यह ओन्दी आउसेड़ दपाइप कहे रहा है तो यह अप्षिन ज्यादा अप्रोप्रीट है ठीक है विदिन दर पाइब भी होगा मेंगय और बाहर भी होगा तो यह मोसे प्रोप्रोप्रेट ऑप्षिन है ठीक है चलो नेइक्स कुशन करते हैं